Hello friends, welcome in my YouTube channel. Friends, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे भारतीय इतिहास के स्रोत की। दोस्तों, जैसा कि आप सब जानते हैं, भारतीय इतिहास, विशेषकर प्राचीन भारतीय इतिहास हमारे पास क्रमबद्ध रूप से लिखित में उपलब्ध नहीं है, इसलिए हमें भारतीय इतिहास को जानने के लिए सोर्सेज का सहारा लेना पड़ता है। तो फ्रेंड्स, भारतीय इतिहास के स्रोतों की बात करें तो हम इसे मुख्यतः दो भागों में बांट सकते हैं, पुरातात्विक स्रोत और साहित्यिक स्रोत। तो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में हम पुरातात्विक स्रोत को अच्छे से समझेंगे और इसके नेक्स्ट पार्ट में हम साहित्यिक स्रोत के बारे में जानेंगे। तो फ्रेंड्स, हम बात करें पुरातात्विक स्रोत की, तो इसके अंदर हम अभिलेख, सिक्के, स्मारक तथा भवन, मूर्तियाँ, चित्रकला एवं अवशेष आदि को ले सकते हैं। तो दोस्तों, अब हम इनके बारे में विस्तार से जानते हैं। सबसे पहले बात करें अभिलेख की, तो फ्रेंड्स, प्राचीन भारतीय राजाओं, सामंतों एवं समृद्ध लोगों ने समय-समय पर अपनी विजय, कीर्ति, दान आदि की स्मृति में इसका निर्माण कराया है। इन अभिलेखों से हमें तत्कालीन भारत की वास्तविक स्थिति के बारे में जानकारी मिलती है। फ्रेंड्स, यदि हम बात करें विश्व के सबसे प्राचीन अभिलेख की, तो वो हमें मिला है मध्य एशिया के बोगोजकोई नामक स्थान पर। इस अभिलेख पर हमें इंद्र, मित्र, वरुण आदि वैदिक देवताओं का उल्लेख किया गया है। भारत में सबसे प्राचीन अभिलेख अशोक के अभिलेख हैं, जो अधिकतर ब्राह्मी लिपि में लिखे गए हैं, जिनको सर्वप्रथम 1837 में जेम्स प्रिंसेप ने पढ़ा था। अब हम बात करें कुछ प्रमुख अभिलेखों की, तो पहला है हाथी गुम्फा अभिलेख, जो वर्तमान में उदयगिरी पहाड़ी, भुवनेश्वर, उड़ीसा के अंदर स्थित है। फ्रेंड्स, इसे राजा खारवेल के टाइम पर बनाया गया था और ये राजा खारवेल वही सम्राट है जिन्होंने समान सम्राट अशोक के साथ में कलिंग का युद्ध लड़ा था और इसी युद्ध के बाद में सम्राट अशोक ने कभी युद्ध न करने का निर्णय लिया था। और इसी अभिलेख से हमें राजा खारवेल के शासनकाल की प्रमुख घटनाओं का क्रमबद्ध विवरण मिलता है। हम सेकंड अभिलेख की बात करें तो वो अभिलेख है जूनागढ़ अभिलेख, जो वर्तमान में गुजरात के अंदर स्थित है, जिसे महान सम्राट रुद्रदामन के टाइम पर बनाया गया था 750 ईस्वी के अंदर। और इस अभिलेख के अंदर हमें सम्राट रुद्रदामन के विजयों एवं व्यक्तित्व का विवरण मिलता है। हम बात करें अगले अभिलेख की, तो वो अभिलेख है नासिक अभिलेख, जो वर्तमान में महाराष्ट्र के अंदर स्थित है, जिसे सातवाहन वंश के महान सम्राट गौतमी बलश्री ने बनाया था। और इस अभिलेख से हमें सातवाहन कालीन प्रमुख घटनाओं का विवरण मिलता है। हम बात करें अगले अभिलेख की, तो वो है प्रयाग स्तंभ लेख, जो वर्तमान में उत्तर प्रदेश के अंदर स्थित है, जिसे गुप्त वंश के महान सम्राट समुद्रगुप्त ने 200 ईस्वी के अंदर बनाया था। तो फ्रेंड्स, ये समुद्रगुप्त वही सम्राट है जिन्हें भारत का नेपोलियन भी कहा जाता है।
अब हम बात करें अगले अभिलेख की तो वो है ऐहोले अभिलेख, जो वर्तमान में कर्नाटक के अंदर स्थित है, जिनको महान सम्राट पुलकेशिन द्वितीय ने बनाया था, जो चालुक्य वंश से संबंधित थे। फ्रेंड्स, इस अभिलेख से हमें महान सम्राट हर्ष एवं पुलकेशिन द्वितीय के बीच के युद्ध का विवरण मिलता है। फ्रेंड्स, इसी अभिलेख से हमें पता चलता है कि कैसे पुलकेशिन द्वितीय ने सम्राट हर्ष को पराजित किया था। दोस्तों, अब यदि हम पुरातात्विक स्रोत में की बात करें तो वो है सिक्के। तो फ्रेंड्स, प्राचीन भारतीय राजाओं में से लगभग सभी राजाओं ने अपने शासनकाल में सिक्कों का निर्माण कराए हैं। इन सिक्कों से हमें किसी भी शासक के सटीक शासनकाल के बारे में जानकारी मिलती है। फ्रेंड्स, हम बात करें विश्व के सबसे प्राचीन सिक्कों की तो वो सिक्के आहत सिक्के कहलाते हैं। गुप्त शासकों ने सर्वाधिक सोने के सिक्के जारी किए, जिससे हमें ये भी पता चलता है कि गुप्त काल भारत का स्वर्ण काल कैसे रहा है। सातवाहन शासकों ने शीशे के सिक्के जारी किए और समुद्रगुप्त के सिक्कों पर अश्वमेघ लिखा हुआ था, जिससे हमें ये जानकारी मिलती है कि सम्राट समुद्रगुप्त के टाइम पर अश्वमेघ यज्ञ कराया गया था। अब हम पुरातात्विक स्रोत में तीसरे स्रोत की बात करें तो वो है स्मारक तथा भवन। फ्रेंड्स, हमें प्राचीन काल के दुर्गों, महलों, मंदिरों की शैली से उनकी वास्तुकला के विकास का पता चलता है। एंड फ्रेंड्स, ये हमारी प्राचीन काल की उन्नत वास्तुकला का ही नतीजा है कि आज हमारे पास ताजमहल और सहसराम जैसे स्मारक हैं। फ्रेंड्स, उत्तर भारत के मंदिरों की शैली नागर शैली तथा दक्षिण भारत के मंदिरों की शैली द्रविड़ शैली कहलाती है। मंदिरों, स्तूप व विहारों से तत्कालीन धार्मिक विश्वासों का भी पता चलता है। फ्रेंड्स, इसके अलावा हम पुरातात्विक स्रोत के अंदर मूर्तिकला, चित्रकला, मुहरे, मृदभांड आदि को भी ले सकते हैं। फ्रेंड्स, लास्ट में मैं आपको एक क्वेश्चन पूछना चाहूँगा कि भारतीय इतिहास में किस शासक के शासनकाल को चित्रकला का स्वर्ण काल कहा जाता है? Thank you so much for watching my video. Have a great day ahead.